बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूज़र्स। STATA के इस ट्यूटोरियल में हम foreach के इस्तेमाल को समझेंगे। foreach का इस्तेमाल एक या ज़्यादा STATA कमांड्स को दोहराने का एक तरीक़ेकार है, जिसको हम loop भी कहते हैं। foreach के साथ of varlist और in का इस्तेमाल करेंगे और इन दोनों में फ़र्क को समझेंगे। मेरे पास एक छोटा सा डाटा सेट है और इस डाटा सेट के वेरिएबल्स के नाम var1 से लेकर var8 तक हैं। हम ये चाहते हैं कि इनका नाम तब्दील करके Q1 से लेकर Q8 तक रख दिया जाए। अब इसके लिए हमारे पास दो तरीके हैं। एक तो तरीका ये है कि हम आठ लाइनों का एक सिंटैक्स लिखें, जिसके अंदर हम तमाम नामों को रिप्लेस करवाएँ। मिसाल के तौर पे var1 को Q1 से रिप्लेस कर दें और var2 को Q2 से, और इसी तरह चेंज करते हुए var8 को हम Q8 से तब्दील कर दें। इसके लिए हमें आठ लाइनों का एक सिंटैक्स लिखना पड़ेगा, जो कि कुछ इस तरह है। लेकिन अगर हम foreach का इस्तेमाल करें, जैसा कि मैंने शुरू में कहा था कि एक या ज़्यादा STATA की कमांड्स को दोहराने के लिए एक तरीक़ेकार है, जिसको हम loop भी कहते हैं, तो हम एक loop तैयार करेंगे foreach के साथ, जिससे हम इन तमाम वेरिएबल्स को चेंज कर सकते हैं, उनके नाम हम चेंज कर सकते हैं। तो पहले हम इन आठ लाइनों को रन करते हैं और इससे देखते हैं कि हमारे क्या variable name चेंज होते हैं या नहीं चेंज होते हैं। तो ज़रा मैं पहले इनको रन करता हूँ। इस तमाम आठ लाइनों को सिलेक्ट करें और कंट्रोल डी को प्रेस करें, या ये जो प्ले का आइकॉन है जहाँ पे एग्जीक्यूट सिलेक्शन लिखा हुआ है, आप इसको प्रेस करेंगे तो तब भी ये रन हो जाएगा। तो मैं कंट्रोल डी प्रेस करता हूँ तो आप ये देखें कि हमारे पास जो variable name थे वो Q1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8 हो गए हैं। लेकिन अगर मैंने इसको foreach के साथ करना है तो ज़रा हम उस सिंटैक्स को लिखते हैं और लाइन बाय लाइन उसको समझने की भी कोशिश करेंगे। जैसा कि मैंने शुरू में कहा था कि हम foreach के साथ of varlist और in का इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले हम foreach के साथ of varlist का इस्तेमाल करेंगे और फिर हम आउटपुट देखेंगे कि इसके साथ आउटपुट क्या आता है। सबसे पहले हम कीवर्ड foreach टाइप करेंगे स्पेस, उसके बाद आपने कोई भी एक डमी नाम देना है, ये कोई भी नाम हो सकता है। इसके अंदर बेसिकली आपके जो वेरिएबल्स के नाम हैं, जो लिस्ट हम देंगे वेरिएबल्स की, वो आके स्टोर होगी। तो यहाँ पर आप उसका नाम रखें। मिसाल के तौर पे हम यहाँ पर वेरिएबल्स को रीनेम कर रहे हैं, तो मैं रीनेम और वार ये मैं नाम दे रहा हूँ और इस नाम को हम मैक्रो कहेंगे। उसके बाद आपने स्पेस देनी और उसके बाद आपने ऑफ वार लिस्ट स्पेस के साथ टाइप करना है, स्पेस। इस वार लिस्ट के बाद आपने ये जो वेरिएबल्स के नेम हैं वो यहाँ पर एंटर करने हैं। अच्छा, इनको एंटर करने के मुख्तलिफ तरीके हैं। मिसाल के तौर पे आप वार के साथ स्टैटिक सिंबल इस्तेमाल करेंगे। इसका मतलब है कि तमाम वेरिएबल्स हम वार के साथ स्टैटिक सिंबल इसलिए इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि वार आइडेंटिकल है। आप वी स्टैटिक भी लिख सकते हैं, वी ए स्टैटिक भी लिख सकते हैं क्योंकि ये आइडेंटिकल है। इसके अलावा दूसरा तरीका ये है कि आप var one dash var eight भी लिख सकते हैं। इसका मतलब है कि वार वन से लेकर वार एट तक के तमाम वेरिएबल्स को इसमें शामिल करना है। और इसके अलावा जो आखिरी तरीका है वो ये है कि आप तमाम वेरिएबल्स को नाम यहाँ पर टाइप कर दें, var one space var two space var three और इसी तरह वार एट तक। वार एट के बाद कंटिन्यूएशन में ही आपने करली ब्रैकेट्स आपने डालने हैं। ओपनिंग करली ब्रैकेट होगा और क्लोजिंग करली ब्रैकेट इसमें शामिल होगा। रीनेम की कमांड को लिखने से पहले जो लाइन अभी हम लोगों ने लिखी है, ज़रा इसको एक दफ़ा फिर हम समझ लें। foreach कीवर्ड के साथ हमने एक मैक्रो का नाम डिफाइन किया है। ये नाम कुछ भी हो सकता है, मैंने इसका नाम रीनेम वार रखा है, आप कुछ भी रख सकते हैं। उसके बाद ऑफ वार लिस्ट का इस्तेमाल करते हुए जो वेरिएबल की जो लिस्ट हमने दी है वो इस मैक्रो के अंदर सेव होगी, यानी कि वार वन से लेकर वार एट तक वो रीनेम वार के अंदर सेव हो जाएगी। जिस तरह मैंने शुरू में कहा था कि वार वन टू थ्री फोर यानी कि आठ नाम देने की बजाय आप वार स्टैरिक भी कर सकते हैं। उस सूरत के अंदर भी तमाम नाम रीनेम वार के अंदर सेव होते हैं। इसी तरह अगर हम var one dash var eight लिखते तो इसका मतलब था वार वन से लेकर वार एट तक के तमाम वेरिएबल्स रीनेम वार के अंदर स्टोर कर दो। तो ये इस लाइन का मकसद है। अब हम इस नीचे इस करली ब्रैकेट के अंदर अब हम रीनेम की कमांड लिखेंगे। सबसे पहले तो हम रीनेम कीवर्ड इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद जिस तरह हमने पहली लाइन में लिखा हुआ था वार वार वन, वो यहाँ पे लिखेंगे और उसके साथ Q1 लिखेंगे। अब ये जो लाइन है ये क्या कह रही है कि आप रीनेम करें वार वन को, जो आपके पास डेटा सेट है उसको रिप्लेस कर दें, उसकी जगह पर Q1 लिख दिया जाए। अब हम इस सिंटैक्स को रन करते हैं, सिलेक्ट करें और कंट्रोल डी प्रेस करें। आप पहला जो variable है हमारा var1 वो Q1 से रिप्लेस हो गया, लेकिन बाकी वेरिएबल्स वैसे के वैसे ही हैं और हमें एक एरर जनरेट हुआ है। उसकी वजह क्या है? अगर आप अपने सिंटैक्स को देखें तो हमने ये कहा है कि रिप्लेस कर दो var1 को Q1 से, ठीक है। और ये कितनी बार loop चलना था हमारे पास, क्योंकि हमारे पास आठ वेरिएबल्स हैं तो हमारे पास ये आठ दफ़ा चलना था loop. तो जब वो सेकंड टाइम loop चला तो उसने फिर अगेन उसने फाइंड किया कि var1 किधर है और उसको मैंने Q1 से रिप्लेस करना है। तो उसने कहा जी मुझे var1 तो मिला ही नहीं, क्योंकि var1 तो Q1 से पहले ही रिप्लेस हो चुका था। तो इसलिए उसने एरर जनरेट किया और आपके लॉजिक को, आपके सिंटैक्स को वहीं पे रोक दिया। अब हमारा जो कंसर्न है वो ये है कि जितनी बार loop चले हर दफ़ा वो नेक्स्ट वाला variable का नाम वो यहाँ पर इस var1 की जगह पर डिस्प्ले हो। उसके लिए अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमने जो पहली लाइन में मैक्रो का नाम दिया था रीनेम var, वो हम यहाँ पर लिखेंगे और स्पेस और फिर आगे लिखेंगे Q1। अब अगर इस सिंटैक्स को हम पढ़ें तो ये सिंटैक्स क्या कह रहा है, रीनेम करो किसको, रीनेम var को और उसकी जगह पर Q1 कर दो, जबकि हमारे डेटा सेट में तो कहीं पर भी रीनेम var मौजूद नहीं है, ठीक है। तो अगर मैं इसको इस वक्त यहाँ पे रन करूंगा तो वो इसको एरर दे देगा, क्योंकि रीनेम var हमारे पास कोई variable नहीं है, ये तो हमारे मैक्रो का नाम है। अब हम दोबारा से अपने डेटा सेट को खोलते हैं और ये जो हमारे पास लॉजिक लिखी हुई है इसको हम दोबारा से रन करते हैं। तो अब अगर आप देखें तो जो हमारे पास variable name है उनमें कोई भी तब्दीली नहीं आई, यानी कि जो पहला वाला variable var1 था उसको भी उसने नहीं तब्दील किया। और एरर मैसेज क्या है, variable rename var not found. अब जो हमारा सिंटैक्स है उसको हमने क्या लिखा हुआ है कि रीनेम करो किसको, रीनेम var को ढूंढो इस पूरे डेटा सेट में से और उसकी जगह पर Q1 कर दो। लेकिन यहाँ पर तो हमारे पास कहीं पर भी रीनेम var के नाम से कोई भी variable नहीं है।
जैसा कि मैंने शुरू में कहा था, ये तो हमारे मैक्रो का नाम है, variable का नाम तो नहीं है। तो हम इसको एज अ मैक्रो इस्तेमाल करना चाहते हैं, ना कि variable नहीं, क्योंकि उसके अंदर, उस मैक्रो के अंदर हमारे पास ये var one, var two, var three, four, five, six, seven, eight save है। अब इसको हम मैक्रो कैसे बनाएंगे, तो उसका तरीक़ेकार क्या होगा, आपने रीनेम वार लिखना है। रीनेम वार के शुरू में आपने बैक कोट का सिंबल डालना है और राइट साइड पे जो इसका एंड है, इस variable का जो नाम है, जो नाम हमने दिया हुआ है, इस मैक्रो का नाम जो हमने दिया हुआ है, उसके एंड में आपने सिंगल कोट डालना है आपने। अब आप ये देखें, ये ब्लैक से इसका कलर चेंज हो गया है, ये अब हमारा मैक्रो नेम है। अब अगर हम ये रन करेंगे तो वो क्या करेगा कि पहला loop जब चलेगा तो वो क्या करेगा, var वन यहाँ पर मौजूद है उसको Q1 से रिप्लेस कर देगा। जब सेकंड loop चलेगा तो वो क्या करेगा, var टू को इधर उठा के डालेगा, यहां पर var टू को, और वो कहेगा कि जी var टू को रिप्लेस कर दो Q1 से, और वो उसको रिप्लेस नहीं करेगा, उसके ऊपर एरर आएगा। तो जरा हम इसको रन करके देखते हैं। सिलेक्ट किया, कंट्रोल डी किया, तो अब आप ये देखें उसने पहले variable को तो Q1 कर दिए, लेकिन एरर क्या दिया है कि variable Q1 ऑलरेडी डिफाइंड, क्योंकि आप पूरे डेटा सेट में वेरिएबल्स को डुप्लीकेट नहीं कर सकते। एक दफा जो नाम आपने variable का दे दिया वो दोबारा इस्तेमाल नहीं हो सकता। तो अब हमारा कंसर्न क्या है यहाँ पे, मैंने कहा था कि var वन को Q1 कर दे, var टू को Q2 कर दे और var थ्री को Q3 कर दे। अब अगर मैंने इसको मैनुअली चेंज करना है तो फिर इसके अंदर और उसमें क्या फ़र्क है, वही तरीक़ेकार है। तो इसमें तो और उसमें कोई फ़र्क नहीं होगा, काम उतना ही लेंथी हो जाएगा। तो मैं चाहता हूँ ये ऑटोमेटिक वन, अगला variable जब ये उठाए तो ये टू हो जाए, जब थर्ड वाला variable उठाए तो ये थ्री हो जाए, जब फोर्थ उठाएं तो फोर हो जाए, और जब एट्थ variable उठाएं तो ये एट्थ हो जाए। तो उसका तरीक़ेकार क्या होगा, हम एक और मैक्रो क्रिएट करेंगे लोकल के नाम से, स्पेस कोई भी नाम दे दें, मैं आई इसको डिक्लेयर कर रहा हूं, उस मैक्रो का नाम इज इक्वल टू उसकी इनिशियल वैल्यू वन, ठीक है। अब इस आई को हम इस वन की जगह पे इस्तेमाल करेंगे, ये आई, ठीक है। अब अगर मैं इसको कहूं तो ये यहां पर क्या हो गया, Q और आई की वैल्यू क्या है, वन, लेकिन इसको हमने मैक्रो के तौर पे लिखना है। अगर मैं इसको अभी आई ऐसे ही छोड़ दूं तो ये हो जाएगा क्यू आई एक variable का नाम, आई की वैल्यू वन नहीं दिखाएगा। तो मैंने अगर इसको मैक्रो की वैल्यू को इस्तेमाल करना है यहाँ पर, तो मैं इसी तरह जैसे मैंने बैक कोट और सिंगल कोट डाला था, तो मैं आई के साथ बैक कोट और ये सिंगल कोट ये मैं डालूंगा।
अब इसकी क्या हो जाएगी वैल्यू, अब ये Q1 इसको कंसिडर करेगा, ठीक है। तो जब मैं इस loop को चलाऊंगा, जब इस सिंटैक्स को चलाऊंगा, तो जब पहला variable आएगा तो वो क्या करेगा, Q1 हो जाएगा। जब सेकंड variable आएगा तो ये Q2 होना चाहिए। जब थर्ड variable आएगा, तीसरा loop चलेगा, तो ये Q3 होना चाहिए। तो ज़रा हम रन करके देखते हैं कि क्या वाकई ये ऐसा होगा या कोई एरर जनरेट होगा। मैं दोबारा से अगेन डेटाबेस ओपन करता हूँ, अपना डाटा सेट ओपन करता हूँ। ये मेरे पास डाटा सेट ओपन हो गया वार वन से लेके वार एट तक। अब मैं इसको सिलेक्ट किया, कंट्रोल डी किया, उसने अगेन Q1 को पहले को ही सिर्फ चेंज किया, बाकी वैसे के वैसे ही हैं, और उसने एरर वही दिया कि Q1 ऑलरेडी डिफाइंड। क्यों ऐसा क्यों हुआ है? ऐसा इसलिए हुआ है कि हमने यहाँ पर i की वैल्यू वन डाली, यहाँ पे i की वैल्यू वन है तो उसने उसको चेंज कर दिया। जब सेकंड variable के लिए उसने कहा तो सेकंड variable तो यहाँ var टू मौजूद है, लेकिन यहाँ पे क्या वैल्यू मौजूद है? वो वन ही की वन ही मौजूद है, वो तो रिप्लेस नहीं हुई, उसको भी तो चेंज होना चाहिए, वन की जगह टू होना चाहिए। सेकंड loop चल रहा है तो इसको टू कर देना चाहिए। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक छोटा सा सिंटैक्स और लिखना पड़ेगा, लाइन का सिंटैक्स क्या होगा, अगेन लोकल स्पेस आई, वही आई इस्तेमाल करना है हमने, यही वाला आई हमने इस्तेमाल करना है। आई इज इक्वल टू, इस आई में अगेन क्या चीज ऐड कर दो, एक प्लस ऐड करना है, किसके अंदर, इस आई को इस्तेमाल करते हुए। तो ये मैक्रो मैं इस्तेमाल कर रहा हूं, आई जमा वन। अब जब पहला variable हो गया वो इस लाइन पे आएगा, तो यहां पे वैल्यू क्या है इस वक्त वन, तो वन प्लस वन टू, ये अब टू हो गई है वैल्यू। अब जब सेकंड loop पे जाएगा वो, तो इस जगह पे ये सेकंड variable को उठाएगा, वो इसमें स्टोर करेगा, और यहाँ पे क्या वैल्यू हो जाएगी टू, और वो क्यू टू हो जाएगा। और फिर इस लाइन पे आएगा तो यहाँ पे टू प्लस वन थ्री हो जाएगा। जब तीसरा loop चलेगा तो वार थ्री को वो इसमें स्टोर करेगा और ये थ्री, इसकी वैल्यू यहाँ पर थ्री होगी, और इस तरह वो एट टाइम्स चलेगा और आपके क्यू वन से लेके क्यू एट तक को वो सेट कर देगा। तो मैं सबसे पहले तो डाटा सेट दोबारा ओपन करता हूँ, ये ओपन हो गया। अब मैं ये सारे को सिलेक्ट करता हूँ, सारे को आपने इस लोकल के साथ एक ही दफा में सिलेक्ट करके रन करना है। कंट्रोल डी करते हैं हम लोग, तो वो देखें Q one two three four five six seven eight, तो हमारा क्यू वन से लेकर एट तक हमारा जो है ये variable name चेंज हो गया।
लेकिन यहाँ पर हम एक और चीज़ भी देखते हैं कि हम ये चेक करते हैं कि ये loop हमारा चला कितनी दफ़ा है, एक दफ़ा या उससे ज़्यादा दफ़ा चला है। इसके लिए हम डिस्प्ले कीवर्ड इस्तेमाल करेंगे। आप डिस्प्ले भी पूरा वर्ड लिख सकते हैं या di भी लिख सकते हैं। di लिखने के बाद स्पेस और उसके बाद आप इन्वर्टेड कॉमा में मैसेज को टाइप कर दें। यहाँ हम मैसेज लिख रहे हैं the loop number is space और जो मैक्रो है हमारा आई, हम वो यहाँ पर लिखेंगे क्योंकि आई की वैल्यू जो है हर loop पर चेंज होगी, तो हमें इससे पता चल जाएगा कि हमारा loop कितनी दफ़ा चला है। क्योंकि हमारे पास आठ वेरिएबल्स हैं तो ये loop आठ दफ़ा चलना चाहिए और आठ दफ़ा ही ये मैसेज डिस्प्ले होना चाहिए। तो इस मैसेज को ज़रा हम रन करके देखते हैं। उसके लिए सबसे पहले हम अपना डेटाबेस ओपन करेंगे दोबारा से। लोकल से लेकर जो क्लोजिंग braces हैं उसको सिलेक्ट करें सारे को एक ही दफ़ा में और कंट्रोल डी प्रेस करें। सिंटैक्स रन होने के बाद हमारे तमाम वेरिएबल्स रीनेम हो गए Q1 से लेके Q8 तक। और अगर आप रिजल्ट विंडो देखें तो उसमें आठ दफ़ा आपका मैसेज डिस्प्ले हुआ है और हर लाइन के ऊपर उसका नंबर भी जनरेट हुआ है जो कि एक से लेकर आठ तक है। foreach loop में हमने जो वेरिएबल्स की लिस्ट मेंशन की है, अब इसको हम मुख्तलिफ़ तरीके से मेंशन करेंगे of varlist के साथ ही, और फिर देखेंगे कि ये loop कितनी दफ़ा चलेगा। तो सबसे पहले हम वार स्टेरिक का इस्तेमाल करेंगे। वार क्योंकि आइडेंटिकल है इन तमाम वेरिएबल्स के नेम के अंदर, तो हम वार लिखेंगे और स्टेरिक को इस्तेमाल करेंगे कि तमाम वेरिएबल्स के लिए। स्टेरिक का मतलब होता है तमाम वेरिएबल्स। दोबारा से डेटाबेस को ओपन करते हैं और लोकल से लेकर जो क्लोज ब्रैकेट है उस तक इसको सिलेक्ट करते हैं और रन करके देखते हैं। तो इस वक्त भी हमारे पास जो loop चला है वो आठ दफ़ा चला है और हमारे तमाम वेरिएबल्स के नाम जो हैं वो रीनेम हो चुके हैं। अब हम एक और तरीके से वेरिएबल्स के नाम को मेंशन करते हैं। वार स्टेरिक की जगह पे var one, var two, var three dash var eight लिख दें। इसका मतलब है कि वार वन, वार टू और वार थ्री से लेकर वार एट तक के तमाम वेरिएबल्स। इसका मतलब भी वन से एट तक ही है, लेकिन हमने इस वक्त इसको मुख्तलिफ तरीके से लिखा हुआ है। इसमें हमने रेंज को इस्तेमाल किया है। जब हम डैश का इस्तेमाल करते हैं तो रेंज, इसका मतलब होता है रेंज, यानी कि वार थ्री से लेकर वार एट तक। और इसके अलावा जो हमने अलग से variable name मेंशन किए var one and var two को भी इसमें शामिल किया जाए।
हम दोबारा से डेटाबेस को ओपन करते हैं और ये जो लॉजिक लिखी हुई है इसको दोबारा से रन करते हैं। तो हमारे पास जो वेरिएबल्स हैं दोबारा से रीनेम हो गए Q1 से Q8 तक, और loop जो है वो हमारे पास आठ दफ़ा ही चला है इस सूरत के अंदर भी। अच्छा, अब हम ये रीनेम की कमांड को हम in के साथ इस्तेमाल करके देखते हैं। सबसे पहले तो हमने अपना डाटा सेट दोबारा से ओपन करना है और सिंटैक्स हमारे पास वही रहेगा सिवाय इसके कि हमने ऑफ varlist की जगह पर in को इस्तेमाल किया है। ये जो of varlist था इसको हमने अपने इस वाले लॉजिक में से ख़त्म कर दिया और यहाँ पे हमने in को इस्तेमाल किया और हमारे पास वही variable लिस्ट मौजूद है। अब हम ये देखेंगे कि ये रीनेम करता है in के साथ कि नहीं और loop कितनी बार चलेगा। तो हम इसको सिलेक्ट करते हैं, रन करते हैं, तो हमारे तमाम वेरिएबल्स रीनेम हो गए हैं और ये आठ दफ़ा loop चला है। लेकिन हमने of varlist के साथ जो डिस्प्ले किए थे variable लिस्ट हमने मुख्तलिफ तरीके से की थी। अब इधर भी हम ज़रा उसको उसी तरह करके देखते हैं। मिसाल के तौर पे सबसे पहले तो हम एस्टेरिक करते हैं। क्या in के साथ वार एस्टेरिक काम करेगा रीनेम के लिए? हम सिर्फ रीनेम की बात कर रहे हैं, क्या रीनेम के लिए काम करेगा? ज़रा हम इसको चेक करते हैं। सिलेक्ट किया, सॉरी, सबसे पहले हम डेटाबेस को ओपन करेंगे, उसके बाद हम सिंटैक्स दोबारा रन करते हैं और उसने इसको चेंज नहीं किया। वो एरर क्या दे रहा है कि you requested the name Q1 be assigned to eight existing variables, यानी कि वो कह रहा है कि जनाब आप जो Q1 है आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि जो variable नया बने तमाम आठ के आठ को आप Q1 दे दें, जबकि मैंने पहले कहा था कि आप एक दफ़ा जब एक variable असाइन कर देते हैं तो दोबारा उसको डुप्लीकेट नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर वो एस्टेरिक काम नहीं करेगा, तो रीनेम के लिए एस्टेरिक काम नहीं करता। लेकिन अभी हम एक और चीज़ भी देखेंगे कि वहाँ चेक करेंगे कि in में एस्टेरिक काम करेगा या नहीं करेगा, लेकिन पहले ज़रा हम रीनेम को देख लें। अच्छा, अब एस्टेरिक को हटाकर मैं यहाँ पर var one, var two, var three से लेके var eight जैसे हमने ऊपर पहले किया था। अब ज़रा इसको रन करते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर क्या करता है वो, क्या ये रन करेगा या नहीं करेगा और कितनी दफ़ा loop चलेगा। कंट्रोल डी, एक तो उसने क्वेश्चन वन और टू को सिर्फ उसने किया, जो हमने रेंज में इस्तेमाल किए थे उसने अगेन उसको एरर दे दिया और उसने कहा जी आप Q3 जो हैं, जो एग्जिस्टिंग छः वेरिएबल्स हैं, रेस्ट ऑफ द वेरिएबल्स हैं, उन सबको आप Q3 असाइन करना चाहते हैं जो कि नहीं असाइन हो सकते, इसलिए सिर्फ दो दफ़ा loop चला। इन दो को तो उसने कर दिया लेकिन इससे आगे उसने नहीं किया। तो आपका in रीनेम के साथ अगर आप रेंज इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो नहीं चलेगा। अगर रेंज इस्तेमाल, अगर अलग अलग variable इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो इस्तेमाल करेगा।
तो आपके पास यहाँ पे ना रेंज काम करेगी और ना ही स्ट्रिंग काम स्टेरिक काम करेगा। अच्छा, स्टेरिक और फिर रेंज हम इनके साथ कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको भी हम ज़रा चेक करते हैं। मैं यहाँ पर अब रीनेम की जगह पर, ये जो रीनेम है इसकी जगह पर मैं frequency ले लेता हूँ, एफ आर ई frequency, और तमाम ये इसको उठा देता हूँ मैं यहाँ से, ठीक है। अब मैं कहता हूँ कि जनाब कि इन तमाम वेरिएबल्स की frequency दिखाओ, ये तमाम वेरिएबल्स जो भी होंगे, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले मैं डेटाबेस ओपन करता हूँ। of varlist के अंदर मैं frequency चेक कर रहा हूँ, तमाम वेरिएबल्स की frequency रन करूंगा और ये मैं देखूंगा कि loop कितनी बार चलेगा। इसको सिलेक्ट किया, रन किया, तो मेरे पास ये देखें लास्ट variable 8 है, उसकी frequency आ गई और loop नंबर 8 चला है। ये variable नंबर 7 है और ये loop नंबर 7 है और उसकी frequency यानी कि variable 7 की frequency आ गई। इस तरह इसने तमाम वेरिएबल्स की frequency मुझे दे दी है of varlist के थ्रू अगर मैं frequency चेक कर रहा हूँ तो। अब मैं यहाँ पर भी frequency चेक करता हूँ रीनेम की जगह एफ आर frequency. पहले तो हम इसके साथ ही करके देखते हैं तमाम वेरिएबल्स के साथ, ठीक है। अब इसको मैंने रन किया, इसको मैं पहले क्लियर कर देता हूँ स्क्रीन, ठीक है। अब मैं इसको रन करता हूँ तो यहाँ पर भी उसने, जब मैं इनके साथ ये variable लिस्ट में दे रहा हूँ, डिस्प्ले करा रहा हूँ, तो उसकी frequency उसने तमाम वेरिएबल्स की दे दी और ये देखें loop नंबर 8 तक चला है। लेकिन अब मैं एस्टेरिक का इस्तेमाल करता हूँ, जैसे कि मैंने कहा था कि मैं जब रीनेम को इस्तेमाल कर रहा था इनके साथ एस्टेरिक को, तो वो काम नहीं कर रहा था, उसने एरर दे दिया था। लेकिन मैं frequency के लिए इस्तेमाल करता हूँ, अब वो क्या करेगा और loop हम देखेंगे वो कितनी बार चलेगा। तो पहले मैं स्क्रीन क्लियर कर देता हूँ। अब मैं इसको सिर्फ इसको रन करता हूँ, ठीक है। और क्या चला जी, पहले तो उसने कहा जी मैंने, उसने सिर्फ एक दफ़ा loop चलाया, सिर्फ एक दफ़ा loop चला और उसी loop के अंदर उसने तमाम वेरिएबल्स की frequency दिखा दी है। जब हम इनका इस्तेमाल करते हैं, वार एस्टेरिक को इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसने सिर्फ एक दफ़ा loop चलाया है, जो कि बिल्कुल आखिर में बता रहा है कि loop नंबर 1 चला है और तमाम वेरिएबल्स की frequency दिखा दी है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर of varlist के साथ एस्टेरिक इस्तेमाल करता हूँ और यहाँ पर मैं इसकी frequency चेक करता हूँ, मैं इसको क्लियर कर देता हूँ पहले। अब मैं रन करता हूँ तो देखें var asterisk of varlist के साथ उसने 8 दफ़ा loop चलाया है और हर variable के लिए अलग अलग loop है और तमाम की frequency दिखाई है। अच्छा जी, अब मैं ज़रा रेंज को देख लेते हैं, 1 var 2 var 3 to var 8, ठीक है। और यहाँ पर भी हम ऐसे ही करते हैं, var 1 var 2 var 3 var 8।
अब इसको मैं क्लियर करता हूँ। पहले हम of varlist के साथ चेक करते हैं कि ये loop कितनी दफ़ा चलेगा, क्या आठ दफ़ा चलेगा frequency के लिए या एक, दो और तीन दफ़ा चलेगा। टोटल तीन दफ़ा चलेगा और तमाम की frequency दिखा देगा। मैं रन करता हूँ। नहीं, उसने ऐसा नहीं किया। उसने आठ दफ़ा ही loop चलाया और हर दफ़ा जब loop चलाया तो उसने एक अलग variable की frequency दिखाई। जब आठवां loop चला तो variable एट की frequency दिखाई, जब सातवां loop चला तो उसने variable सेवन की frequency दिखाई और इसी तरह सिक्स के लिए सिक्स variable इस्तेमाल किया। लेकिन जब मैं in को इस्तेमाल करता हूँ तो यहाँ पर देखते हैं कि ये कितनी दफ़ा loop चलाएगा। ठीक है, एक दफ़ा चलाएगा, दो दफ़ा चलाएगा या तीन दफ़ा चलाएगा या आठ दफ़ा चलाएगा। इसको सिलेक्ट किया, कंट्रोल डी किया, तो यहाँ पर देखें जब हमने in के साथ frequency को चेक किया तो उसने टोटल तीन दफ़ा loop चलाया। अब इसने किया क्या है, जब पहला loop चला तो उसने सिर्फ पहले variable की frequency दिखाई इसके लिए। जब दूसरा loop चला तो उसने ये loop नंबर टू, तो उसने सिर्फ दूसरे की frequency दिखाई, दूसरे variable की। लेकिन जब तीसरा frequency दिखाई तो इसके साथ loop नंबर कोई नहीं है, फोर के लिए loop नंबर कोई नहीं है, फाइव के लिए नहीं है, सिक्स के लिए नहीं, सेवन के लिए नहीं है, एट के लिए नहीं है, और एट के आखिर में उसने लिखा है थ्री। यानी कि जब तीसरा loop चला तो उसने यहाँ से लेके इस पूरी रेंज को इस्तेमाल करते हुए उसने तमाम वेरिएबल्स की frequency दिखा दी और उसने सिर्फ एक loop के अंदर ही इनकी तमाम की frequency दिखाई है। अच्छा, एक तो ये हो गया। अब एक काम और करते हैं, यहाँ पे हम लिखते हैं वार वार खाली और यहाँ पे हम वार फोर कर देते हैं। ठीक है, यानी कि मैं कह रहा था var one, var two, var three और फिर वार फोर से लेकर वार एट, लेकिन मुझसे यहाँ पे variable, पूरा variable नहीं लिखा गया, मैंने वार यानी कि थ्री मेरे से मिस हो गया। और मैं इधर भी ऐसे ही करता हूँ, वार थ्री और वार फोर। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि इसको पहले क्लियर करते हैं कि जब मैं of varlist के साथ रन करता हूँ तो ये कितनी बार loop चलेगा या नहीं चलेगा, अगर चलेगा तो क्या डिस्प्ले करेगा loop. ठीक है, यहाँ पर मैंने सॉरी इसको मैं एरर, ये ये एरर है, ये हमने एरर डाला है। ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पर एरर डाला था। तो हम पहले of varlist का देखेंगे और देखेंगे कि क्या ये loop चलेगा या नहीं चलेगा। अगर चलेगा तो कितनी बार चलेगा और अगर नहीं चलेगा तो क्या एरर आएगा। मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल डी करता हूँ, तो उसने एक दफ़ा भी नहीं चलाया। उसने क्या किया कि जब आप of varlist को इस्तेमाल करते हैं तो वो तमाम वेरिएबल्स को पहले इसी लाइन में चेक करता है कि कहीं वेरिएबल्स के अंदर कोई गलती तो नहीं है। अगर गलती है तो वो loop नहीं चलाएगा और वहीं पे एरर दे देगा। अच्छा, अब हम ज़रा इधर आते हैं in के साथ।
यहाँ पर वो क्या करता है, जब मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ तो वो loop चलाएगा। कितना? इसके लिए loop चलाएगा, इसके लिए loop चलाएगा, यानी कि आप ये देखें टू लूप्स चले और variable टू का जो है उसने frequency दी, लेकिन जब वो यहाँ आया थर्ड loop के ऊपर तो वो उसने कहा नहीं ये variable जो है आपका एग्जिस्ट नहीं करता, और उसने loop को वहीं पे रोक दिया। तो इनके साथ जब आप frequency रन कर रहे होते हैं तो आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि जहाँ तक वेरिएबल्स एग्जिस्ट करते होंगे वो आपको इंफॉर्मेशन देगा, उससे आगे वो ब्रेक कर देगा। तो ये आपके पास of varlist और इनका डिफरेंस जो मैंने थोड़ा सा आपको बताया है वो था, और उम्मीद करता हूँ कि ये आप लोगों को समझ आ गया होगा। और अगर कोई इसके अंदर आपको सवाल हो तो प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स के अंदर आप मुझसे वो सवाल पूछ सकते हैं। शुक्रिया।